देखिए तो नेपाल में अभी भारत के विरोधी काम चल रहा है। चीन के इशारों पे अभी इस वक्त नेपाल नाच रहा है। पूर्व पीएम केपी शर्मा ने कहा कि भारत के इन हिस्सों में अपने देश को मिलाने को कहा। अभी नेपाल में 20 नवंबर को चुनाव होने वाले हैं और सत्ता में रहते दौरान केपी ने चीन के कहने पर भारत से रिश्ते खराब करने की कोशिश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इन हिस्सों को अब नेपाल में देने चाहिए जो कि भारत लेके बैठा है। बॉर्डर, भारत और नेपाल के बॉर्डर विवाद को बढ़ावा मिल रहा है। चीन के इशारों पे ये सब नेपाल कर रहा है। अगर केपी की पार्टी सत्ता में आती है तो भारत और नेपाल के रिश्ते खराब हो सकते हैं सीमा को लेकर। भारत के इन हिस्सों पर केपी ने अपना बयान दिया और कहा है कि पश्चिमी नेपाल में भारतीय सीमा के नज़दीक धारचूला जिले में चुनाव प्रचार के दौरान कहा कि हमने भारत के उन हिस्सों को सत्ता में आने को पर वापस लाएंगे जिस पर भारत अपना दावा करता है। केपी ने कहा कि भारत की काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को अपना बताता हुआ कहता है, इस हिस्से को हम नेपाल में वापस लाएंगे। और ओली के इस बयान से साफ है कि उनकी पार्टी सत्ता में आई तो ये भारत और नेपाल के बीच में सीमा का विवाद पैदा कर सकते हैं। अभी भारत और नेपाल के बीच में कोई विवाद नहीं है, पर अगर ये पार्टी आती है तो वह विवाद पैदा कर सकते हैं, क्योंकि बॉर्डर पर दोनों देशों के सैनिक मिलजुल कर रहते हैं। मगर केपी के इस जहरीले बयान से मधुर वातावरण में जहर फैलाना शुरू कर दिया है। बीस नवंबर को संसदीय चुनाव होने वाले हैं। इस सियासती अभी नेपाल में कांग्रेस की सत्ता है, शेर बहादुर की, जो कि अभी मौजूदा समय में नेपाल के प्रधानमंत्री है और भारत और नेपाल के बीच में वर्षों से दोस्ती का काफ़ी गहरा संबंध रहा है। इसलिए दोनों देश में लोगों को आने जाने के लिए कोई वीज़ा नहीं लगता है। नेपाल के हिंदू मंदिरों में कई भारतीय लोग जाते हैं और वही नेपाल के कई लोग भारत में रोजगार की तलाश के लिए भी आते हैं। पर इस बयानबाजी से हमें लगता है कि शायद आने वाले समय में भारत और नेपाल के रिश्ते काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि सीमा को लेकर जो चीन के साथ विवाद शुरू हुआ उससे चीन और भारत के रिश्ते अभी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। और ऐसे ही नेपाल के जो कि वर्षों से दोस्ताना चला आ रहा है उसमें जहर आ जाएगा और दोनों देशों में काफ़ी ज़्यादा दरारें आ जाएगी। उम्मीद है कि आपको ये सब चीज़ें समझ आ गई होंगी और आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।